नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों, शिव पूजा में शिवजी को चढ़ाया हुआ भोग नैवेद्य उसे ग्रहण करना चाहिए या नहीं, इस बारे में आ, बहुत सारे लोगों का बहुत सारे सवाल होता है। मुझे भी कई सारे मेल मिले हैं, यहाँ तक कि मेरे कई रिलेटिव्स भी मुझसे इस विषय में जो है वो पूछ रहे थे कि शिव जी को चढ़ाया हुआ जो भोग नैवेद्य है, जो फल है, वो क्या ग्रहण कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर यही कहा जाता है कि शिव जी को चढ़ाया हुआ जो भी सारे वस्तु है उन्हें जो है जल प्रवाहित करना चाहिए, वो प्रसाद रूप में ग्रहण नहीं करना चाहिए। ये कितना ज़्यादा सही है? एक भाई ने मुझे ये भी तक कहा कि शिव जी को जो चढ़ाया हुआ है वो जल विसर्जन करना चाहिए और माता पार्वती को अलग से चढ़ाना चाहिए, उसे प्रसाद रूप में केवल ग्रहण करना चाहिए। तो मुझे लगता है बहुत सारी चीज़ों को लेकर ना, पहली बात तो हम लोग बहुत सुने सुनाए विषयों को, प्रचलित विषयों में बहुत ज़्यादा विश्वास करने लगे हैं, और पहले भी करते थे और आज बहुत ज़्यादा और करने लगे, क्योंकि उसके पीछे का क्या कारण होता है, गूगल में ऐसे कई सारे कंटेंट होते हैं, यूट्यूब में भी ऐसे थोड़े बहुत कंटेंट होते हैं। देखिए, मैं यहाँ पर सही गलत के विषय में नहीं कह रहा हूँ, पर जो है ऐसे कंटेंट जो है वो प्रचलित कुछ विषयों पर दिए देते हैं। मतलब वहाँ पर जो भी सारे विषय जो है वो प्रचलित है, उन्हीं सारे विषयों पर जो है बस एक से एक से एक से एक, एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, इस प्रकार से बस कंटेंट को बना देते। देखिएगा, विषय जो है उसके कथन जो है मूल रूप से कहीं ना कहीं जगह पर जाकर एक रूप का ही होता है। तो ये एक प्रचलित कंटेंट के हिसाब से होता है। मैं कहूँगा प्र, प्रचलित विश्वास नहीं, बल्कि ये प्रचलित, क्योंकि विश्वास एक अलग विषय होता है, ये एक प्रचलित धारणा या फिर प्रचलित कंटेंट के कारण जो है लोगों में इस तरह की भावना और विश्वास जो है वो दृढ़ होता जा रहा है। पर अगर जो है हम लोग ग्रंथों पर जाएं, हम लोग जो है जैसे कि देखिए, मैं यहाँ पर एक पुस्तक मैंने रखा है जो कि काशी महत्व है। मैं इसी शिव जी के विषय में जो भी सारे विषय होता है ना, मैं काशी महत्व यानी कि काशी विषय जो भी सारे शिव पूजन पद्धति है उससे मैं पढ़ता हूँ। यहाँ पर तो वैसे काशी खंड जो कि स्कंद पुराण के हैं वो तो मैंने वो तो मैं पढ़ता ही हूँ। साथ में जो है ये काशी महात्म्य में क्या है, इसमें वायु पुराण, शिव पुराण और स्कंद पुराण, इन तीनों के मिलित रूप से जो है ना कई प्रकार के शिव पूजन के विधान, शिव पूजा करने से जो है आपको क्या फल मिल सकता है, शिव पूजा में क्या निषेध है और शिव पूजा सरल और सहज भावना से किस प्रकार से की जाती है, इस बारे में जो है इस पुस्तक में बहुत अच्छे तरीके से वर्णन दिया गया है। मूल रूप से काशी विश्वनाथ के पूजा के ऊपर और नर्मदेश्वर शिव जी के पूजन के ऊपर ही ये जो पुस्तक है इसमें दिया गया है, इसके विधि और काशी क्षेत्र के महत्व के विषय में।
तो भगवान भोलेनाथ को जो भी सारे वस्तु हम चढ़ा रहे हैं, यानी कि चाहे वो हम फल चढ़ा रहे हैं, नैवेद्य चढ़ा रहे हैं, तो हम उसे खाए या नहीं। तो पहली बात जो है दोस्तों, जो कि शिवलिंग पर चढ़ा हुआ होता है उसे कहा जाता है, यानी कि शिवलिंग पर जैसे कि मान लीजिए हम घर पे जो पूजन कर रहे हैं उसमें तो हमारे वृद्धांगुष्ठ के हिसाब से, मतलब इस प्रकार का, इस कहा जाता है कि इस माप का अगर हिसाब शिवलिंग लिया जाए तो वो सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ होता है। तो हम जो शिवलिंग की पूजा हम घर पे कर रहे हैं तो वो इस प्रकार का होता है। और उसके जो गौरी पट्टे होते हैं उसे कई समय हम तांबे के लेते हैं, कई समय चांदी के लेते हैं, उसे जो है हम पीतल के भी ले सकते हैं या फिर पूरा जो है वो शिला का भी बना हुआ होता है। पर नर्मदेश्वर शिव जी को जो है वो तांबे की ही गौरी पट्ट या फिर जो है चांदी के या फिर पीतल के गौरी पट्ट में जो है वो रखना पड़ता है। पर पूरा शिवलिंग जैसे कि मिल जाता है, बनारस में मिलता है, वैसे कई जो शिव क्षेत्र होते हैं वहाँ पर तो मिलता ही है। बंगाल में एक भाई ने मुझसे पूछा था कि बंगाल में सबसे जो मतलब महत्वपूर्ण शिव क्षेत्र क्या है। हमारे यहाँ पर महत्वपूर्ण शिव क्षेत्र जो है वो तारकेश्वर धाम है। तारकेश्वर धाम जो है वो हुगली ज़िले में है, बंगाल के ही हुगली ज़िले में है। और वहाँ पर शिव जी के ये पूरी जो भी शिवरात्रि के पूजन हो, चैत्र महीने की, सावन महीने की जो भी सारे पूजन होते हैं वो होता है, नित्य पूजन होता है, भोग आदि सारी चीज़ें होते हैं। वो ना मैं एक दिन आपको अलग विषय के तौर पे बताऊंगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर बोलने जाऊंगा तो थोड़ा विषय अलग हो जाएगा। तो क्योंकि ये पूछा था तो मुझे याद आ गया, तो इसलिए मैंने बता दिया कि तारकेश्वर धाम है हमारे यहाँ पर महत्वपूर्ण जो शिव क्षेत्र है वो तारकेश्वर धाम कहा जाता है। आ, तो भगवान शिव के जो हम गृहस्थ पूजा करते हैं, घर पे जो पूजा करते हैं वो वृद्धांगुष्ठ के ए नाप के होते हैं, मतलब उसके हिसाब से ये जो है हम शिवलिंग के ज़्यादातर लेते हैं। पर जब हम मंदिर में पूजन करने जाते हैं या फिर मंदिर में हम जो है अभिषेक आदि करते हैं, वहाँ पर फल आदि चढ़ाते हैं, तो वो हम क्या करते हैं, क्योंकि वहाँ पर शिवलिंग बहुत बड़ा होता है तो हम शिवलिंग के ऊपर ही उसे फल आदि वस्तुओं को जो है वो हम चढ़ा देते हैं। तो कहा जाता है कि शिवलिंग के ऊपर जो भी वस्तु आपने चढ़ा दिए, ध्यान से सुनिए दोस्तों इस विषय को, शिवलिंग के ऊपर जो विश्वास है और जो भी जो शिव तत्व के अनुसार, यानी कि जो उस शैव भावना के अनुसार, शैव मत के अनुसार जो है कि शिव जी के लिंग के ऊपर आपने जो भी सारे वस्तु चढ़ा दिए, चाहे वो फल हो गया, चाहे वो पंचामृत अभिषेक हो गया, उसमें जो है उनके गणों का अधिकार होता है, यानी कि उनके गण जो होते हैं वो उसे प्रसाद रूप में एक ग्रहण करते हैं, बाबा के प्रसाद के रूप में जो है वो ग्रहण करते हैं। इसलिए जो है उसे उठाना नहीं चाहिए, उसे जो है वहीं पर जो है रख देना चाहिए। यानी कि शिवलिंग में चढ़ाया गया जो भी सारे वस्तु है उसे ग्रहण नहीं करना चाहिए। इसके पीछे ये जो आ, मतलब आ, सन्यासी जो तात्पर्य होता है कि भगवान शिव तो वैराग्य के ये प्रतिमूर्ति है, तो इसलिए त्याग की जो भावना अर्थात मनुष्य को जो है हमारे चढ़ा चढ़ाए हुए वस्तु जो है हमने संपूर्णता से बाबा को जो है वो समर्पण कर दिए, त्याग कर दिए, तो ये जो विषय है वो भी इसके पीछे का एक भावना है। इसे लेकर भी एक अलग <laughs> वीडियो बन सकता है दोस्तों, क्योंकि कई सारे विषयों के साथ कई सारे विषय इतना रिलेटेड होता है ना, उसे लेकर ही शायद एक अलग वीडियो बन सकता है। तो हम ऐसे विस्तारित में इस वीडियो में नहीं जा रहे। इसके ऊपर अगर आप लोगों को लगता है कि कोई और वीडियो बनाना चाहिए तो कमेंट्स कीजिएगा, मैं अलग से वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो शिवलिंग में जो भी वस्तु हमने चढ़ाए, जो भी सारे फल आदि, जो भी सारे वस्तु हमने चढ़ा दिए, वो जो होता है वो शिवगणों का अधिकार होता है, वो बाबा के प्रसाद के रूप में जो है वो शिवगण ग्रहण करते हैं। तो इस वजह से कहा जाता है शैव मत के अनुसार जो है, यानी कि शैव सिद्धांत के अनुसार उसे जो है संपूर्णता से जो भी गृहस्थ व्यक्ति शिवलिंग पर मंदिर में जाकर शिवलिंग के ऊपर जो कुछ भी चढ़ा रहा है उन्होंने जो है उसका त्याग कर दिया। और इस त्याग में जो है हमारे ये अर्थ भावना, हमारी काम भावना, हमारी अहम, ये सारे वस्तुओं का त्याग जो है, जो हम पंच इंद्रियों के माध्यम से जो है हम इन सारी चीज़ों को हम अपने जीवन में लाते हैं और इन सारी जीवन इन सारी चीज़ों के कारण जो है हम कई समय जो है कई चीज़ों से मोहित हो जाते, तो इस प्रकार से जो है उसे त्याग करना होता है शिवलिंग में जो है इन सारी वस्तुओं को चढ़ाकर। इसलिए त्याग की वहाँ पर भावना होती है कि हमने जो है अपने आ, का जो कामना है, हमारी जो वासना है, हमारी जो लोभ है, हमारी जो लालसा है, हमारी जो अहम है, वो हमने जो है पूर्णता से त्याग कर दिया और भगवान शिव से हम शिवत्व की और वैराग्य की प्रार्थना करते हैं। तो भावना इसके पीछे ये है। तो विषय यहाँ पर ये हो जाता है कि शिवलिंग पर जो भी सारे वस्तु हमने चढ़ा दिए वो शिवगण का हो जाता है और वो एक प्रकार से त्याग की भावना के कारण भी होता है। तो इस वजह से जो है शिवलिंग पर चढ़ाया हुआ, शिवलिंग के ऊपर चढ़ाया हुआ, यानी कि शिवलिंग के ऊपर चढ़ाया हुआ कोई भी वस्तु उठाना नहीं चाहिए। विषय ये होता है। अब घर पे जब हम पूजन कर रहे हैं, घर पे जब हम शिवलिंग के पूजन कर रहे हैं, तो क्या हम शिवलिंग के ऊपर उस समय फल आदि ये सारे वस्तु चढ़ा पाते हैं? यानी कि जो भी सारे नैवेद्य, मतलब फल ही आप ले लीजिए, नैवेद्य के विषय में मैं बाद में आता हूँ। नैवेद्य तो विषय एक अलग होता है। नैवेद्य जो होता है वो संपूर्णता से भोजन के रूप में जो दिए जाते हैं, भोग भोजन के रूप में, वो एक एक प्रकार से जो है नैवेद्य होता है। वो धूपम नैवेद्यम हो या फिर जो है खाने की वस्तु के माध्यम से दिया जाए तो वो अलग विषय होता है नैवेद्य के बारे में, इसलिए मैं बाद में आ रहा। तो जब आप घर पे शिवलिंग पर पूजन कर रहे हैं तो उसमें जो है आपने अभिषेक आदि तो किए, यानी कि पंचामृत से या फिर जो भी सारे अभिषेक के कार्य है वो अभिषेक तो आपने कर किए, पर क्या आप शिवलिंग के ऊपर उसमें जो है, क्योंकि मैंने आपको कहा कि वृद्धांगुष्ठ के बराबर अगर होता है शिवलिंग, तो उस शिवलिंग में आप फल आदि कैसे चढ़ाएंगे, उसमें आप फल आदि कैसे रखेंगे। मंदिर में शिवलिंग जो होता है वो बहुत बड़ा होता है, तो शिवलिंग के ऊपर जो चीज़ रखा जा रहा है वो शिवगणों का अधिक अधिकार हो गया, वो शिवगण जो है बाबा के प्रसाद के रूप में ग्रहण कर रहे हैं। पर घर पे तो ये विधि हो ही नहीं रहा है। घर पे तो ये जो सारे विषय, बहुत सारा मच्छर हो गया दोस्तों, इसलिए ना मैं ठीक से बैठकर बात भी नहीं कर पा रहा हूँ आप लोगों से, तो आ, मतलब बहुत डिस्टर्ब हो जाता है, इतना सारा मच्छर हो गया है। तो जैसे कि दोस्तों मंदिर में जैसे कि ये जो आप जब आप चढ़ा रहे हैं तब आपने शिवलिंग के ऊपर चढ़ाया, यानी कि शिवलिंग में आपने उन सारी वस्तुओं को चढ़ाया, पर घर पे आप लिंग में कहाँ चढ़ा रहे हैं? घर पे तो आप लिंग के ऊपर कुछ नहीं चढ़ा रहे हैं, उसके साइड में या फिर उसके सामने कई लोग थाली रख देते उसमें चढ़ाते। तो ये शिवलिंग में चढ़ाना कहाँ से हो गया? ये शिवलिंग में चढ़ाना नहीं हुआ। तो गृहस्थ नियम के अनुसार देखा जाए तो ये विषय वहाँ पर लागू नहीं होता है। जब आप शिवलिंग के ऊपर जो है जो सारी वस्तु चढ़ा रहे हैं, केवल जो है उन सारे विषयों को शिवगणों का अधिकार होता है, इसलिए उसे उठाया नहीं जाता है। पर घर पे पूजन करते समय हम शिवलिंग के ऊपर तो नहीं चढ़ा रहे, मतलब शिवलिंग के भीतर हम नहीं रख रहे हैं ना, तो उन सारी चीज़ों को ग्रहण करने में किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है दोस्तों, क्योंकि हम शिवलिंग के ऊपर उसे नहीं रख रहे हैं। शिवलिंग के ऊपर जो रखा जाता है वो शिवगणों का हो जाता है, पर शिवलिंग के ऊपर हम घर के पूजन में कहाँ रख रहे हैं, तो इसलिए वहाँ पर जो है आप उन वस्तुओं को ग्रहण कर सकते हैं जो फल आदि आप चढ़ा रहे हैं। और उसके साथ साथ जो है, जैसे कि लोगों को ये लगता है कि हम फोटो में भी अगर पूजन कर रहे हैं, हम मूर्ति में भगवान गौरी शंकर की मूर्ति में भी अगर हम पूजन कर रहे हैं तो भी हमें शायद जो प्रसाद आदि जो भी सारे वस्तु है, फल वगैरह जो भी सब कुछ है, उन्हें जल विसर्जित करना चाहिए। तो ये भावना पूरी तरीके से गलत है, इसका किसी भी प्रकार का कोई विषय नहीं है। शिव पुराण में ये कहा गया है एक शिवजी के अगर आपको नैवेद्य मिल जाता है, शिवजी के नैवेद्य जो है वो हर प्रकार के पाप से जो है किसी भी व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को वो मुक्त करता है। तो नैवेद्य के विषय में ये जहाँ पर ये विषय कहा जा रहा है तो वहाँ पर आपको इन सारी वस्तु को, मतलब आप फोटो में पूजन कर रहे हैं तो उसमें आपने फल आदि चढ़ा दिए, तो वो सारी वस्तु को ग्रहण करने में किस प्रकार की कोई समस्या, किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। अब नैवेद्य के विषय में अगर थोड़ा सा बात की जाए तो नैवेद्य जो होता है, हम भोजन के तौर पर जो है वो हम भगवान को दे रहे हैं। चाहे वो आप आ, मतलब यहाँ पर आ, आप वो प्रत्यक्ष रूप से दे, अर्थात प्रत्यक्ष रूप का मतलब होता है कि धूपम नैवेद्यम दिया जाए, या फिर जो है हम भोजन आदि फल आदि के माध्यम से, या फिर पूड़ी सब्जी इन सारी चीज़ों के माध्यम से भी हम अगर भगवान शिव को जो है वो भोग लगा रहे हैं तो उस नैवेद्य को ग्रहण करने में किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। उसे जो है ग्रहण कर ही सकते हैं आप, उसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या बिल्कुल नहीं है दोस्तों। उस नैवेद्य को, उस भोग को जो है आपको ग्रहण तो करना ही चाहिए, साथ में जो है लोगों में आपको बांटना भी चाहिए। ये विषय जो है ना थोड़ा हमें समझदारी के साथ समझना चाहिए कि हमें जो है, हम जब मंदिर में जा रहे हैं तो वहाँ पर हम शिवलिंग के ऊपर कई सारे वस्तु चढ़ा रहे हैं, तो उन सारी वस्तुओं को जो है हमें ग्रहण मतलब उन्हें जो है हमें नहीं उठाना है। पर घर पे जब हम पूजन कर रहे हैं तो शिवलिंग के ऊपर तो हम नहीं चढ़ा रहे, हम वहाँ पर शिवलिंग के स्वरूप में, शिवलिंग के प्रतीक में जो है हम वहाँ पर, मतलब शिव जी के प्रतीक के रूप में जो है लिंग स्वरूप के ये जो ओ, मतलब छोटे प्रतीक होते हैं उसे हम पूजन कर रहे हैं, तो उसमें तो लिंग के ऊपर हम कुछ रख नहीं पा रहे। तो उन सारी वस्तुओं को, जो फल जो है आपने लिंग के पास में रखा है, तो उन सारी वस्तुओं को ग्रहण करने में कोई समस्या बिल्कुल नहीं है दोस्तों। और साथ में आप मूर्ति में पूजन कर रहे हैं, आप फोटो में पूजन कर रहे हैं, कलश स्थापना करके आप पूजन कर रहे हैं, या फिर लिंग में भी आप पूजन कर रहे हैं और उसमें आपने भोग नैवेद्य आदि चढ़ाए हैं, तो उस चीज़ों को, उन चीज़ों को भी ग्रहण करने में किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। उन्हें जो है आप खुद अवश्य ग्रहण करें और उसके साथ-साथ जो है दूसरों को भी आप बांटें। अब जो है मैं इस विषय में ही आपको कुछ चीज़ें पढ़ के सुनाने वाला हूँ, जिससे जो है आप लोगों को इस विषय में और भी ज़्यादा, मतलब जिन लोगों के मन में हिचकिचाहट है ना, उन लोगों के ये भी सारे वस्तु जो है वो दूर हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है, मैं हिंदी ही पढ़ रहा हूँ, मैं अलग से जो है मतलब संस्कृत में नहीं पढ़ रहा हूँ यहाँ पर, और केवल हिंदी का ही जो है व्याख्या जो दिया गया है, मतलब जो अनुवाद दिया गया है संस्कृत से हिंदी का जो अनुवाद दिया गया है, मैं केवल वही पढ़ के आपको सुनाता हूँ। तो इसमें कहा गया है कि प्रतिदिन घर के मालिक को स्वयं शिव पूजन करना चाहिए। किसी कारण से स्वयं पूजा करने में असमर्थ हो तो घर के किसी भी सदस्य को स्नान करके शुद्ध वस्त्र, भस्म भस्म या श्रीखंड चंदन त्रिपुंड अथवा टीका लगा करके रुद्राक्ष की माला या तुलसी की माला गले में धारण करके नर्मदेश्वर को स्नान कराकर पूजन करना चाहिए तथा नैवेद्य प्रसाद समर्पण प्रसाद निर्माल्य वितरण करके कर, करने के पश्चात स्वयं प्रसाद ग्रहण करना चाहिए। तो यहाँ पर स्पष्टता से कहा जा रहा है कि भगवान शिव को नैवेद्य प्रसाद समर्पण करके प्रसाद निर्माल्य जो है वो वितरण करने के पश्चात स्वयं भी उसे ग्रहण करना चाहिए। इसके बाद जो आ जाता है दोस्तों, इसके बाद एक मैं देख रहा था, हाँ ये देखिए यहाँ पर भी कहा गया है, ये, ये है, ये ना बहुत सुंदर पुस्तक है, इसमें कई सारे विषयों की शिव पूजा के बारे में कई सारे विषयों के आपको बहुत अच्छा सा उत्तर मिल जाएगा यहाँ पर। अ, अ, यहाँ पर ये, ये हाँ ये मैं खोज रहा था एक्चुअली <laughs> एक्चुअली इतना बड़ा है ना, मतलब शिव पूजा के यहाँ पर इतने सारे विषय यहाँ पर बताए गए हैं। अब खासकर काशी विश्वनाथ, मतलब काशी में रहकर जो है किस प्रकार से शिव पूजा करना चाहिए और किस प्रकार से भगवान को किस किस वस्तुओं का और समर्पण करना चाहिए, उन्हें दीपक कैसे करना चाहिए, क्या क्या पुष्प जो है वो भगवान को चढ़ाना चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिला मतलब है। मैं कोशिश करूँगा एक दिन जो है इसके एक एक पार्ट को लेकर बाद में शिवरात्रि के बाद में जो है आप लोगों को बताने की। यहाँ पर देखिए बताया गया है, आगंतो शिव नैवेद्य गृहत्वा शिरसा मुदा भक्षणयो प्रय, प्रय, प्रयत्नेन शिवस्मरण पूर्वकम। यदि शिव नैवेद्य मिल जाता है तो उसको आदर पूर्वक ग्रहण कर प्रणाम करते हुए तथा शिवजी का स्मरण करते हुए प्रयत्न पूर्वक खाने से पाप एवं दुर्गुण भाग जाते हैं। मैंने आपको बता रहा था ना कि शिव पुराण में इस विषय को कहा गया है कि शिव नैवेद्य ग्रहण करने से जो है सारे पापों से मुक्ति मिल जाता है, चाहे वो कोई भी हो, कितने बड़े पापी ही क्यों ना हो। इसके बाद देखिए यहाँ पर भी ये संस्कृत जो है मैंने <laughs> कि एक्चुअली मुझे अचानक से लगा कि ये भी ये थोड़ा पढ़ देना चाहिए तो आप लोगों को समझने में आसानी होगी। यहाँ पर ये बहुत बड़ा है, मैं ये पढ़ नहीं रहा हूँ, मैं इसके हिंदी अनुवाद ही केवल पढ़ रहा हूँ। शंकर भगवान नारद जी से कहते हैं कि हे नारद, देवाधिदेव शिव जी का निर्माल्य सैकड़ों चांद्रायन व्रत से भी श्रेष्ठ है। मुझे अर्पण किया हुआ, भगवान शिव बोल रहे हैं खुद नारद जी से, तो इसलिए वो अपने आप को संबोधित करके बोल रहे हैं, मुझे अर्पण किया हुआ निर्माल्य चरणोदक, चरणोदक का मतलब अभिषेक का जल नहीं होता है, जो पाद्यदक चढ़ाया जाता है उसे चरणोदक कहा जाता है। चरणोदक पुष्प और जल क्रमशः धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष इन चारों पदार्थों को देने वाला है। जो मनुष्य त्रिपुंड लगाकर मेरे परायण होकर एकमात्र मेरी शरण में आते हैं, उन्हें किसी और योनि में नहीं जाना पड़ता, मैं उन्हें मुक्त कर देता हूँ। तो यहाँ पर भी आपने देखा कि भगवान के निर्माल्य को ग्रहण करने के बारे में कहा जा रहा है। तो निर्माल्य का मतलब भी जैसे फल आदि आपने चढ़ाए हैं वो भी निर्माल्य होता है। आ, पुष्प पत्र जो होता है वो भी निर्माल्य होता है। कई लोग ना भगवान शिव के पुष्प पत्र लेने से भी डरते हैं कि कई कहते हैं कि नहीं उसे भी नहीं रखना चाहिए, उसे भी जो है प्रसाद के रूप में ग्रहण नहीं करना चाहिए। इस प्रकार के अंधविश्वास को जो है दोस्तों अपने मन में बिल्कुल भी पनपने मत दीजिएगा। मूल विषय को समझिए कि किस विषय को किस जगह पर निषेध किया गया है, किस विषय को किस कारण से निषेध किया गया है, उस विषय को समझना चाहिए। निषेध का मतलब ये नहीं कि आपको उसे हर वस्तु के साथ जोड़ देना है। आपको जो है, आप घर पे जो शिवलिंग की पूजा कर रहे हैं, आप घर पे छवि में पूजन कर रहा है, कर रहे हैं, मूर्ति में पूजन कर रहे हैं, उसके साथ जो है आप मंदिर में जो शिवलिंग की पूजन यहाँ पर उसके जो चढ़ावे के विषय उसे भी आप जोड़ देंगे, उसके निषेध को भी यहाँ पर आप लागू कर देंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा। तो इसलिए जो भी लोग ये सारे विषय बोल रहे हैं कि भगवान शिव को चढ़ाए, वो मैंने आपको पढ़ के भी सुनाया कि स्कंद पुराण में काशीखंड में क्या कहा गया है बाबा विश्वनाथ के नर्मदेश्वर शिव जी के पूजन के विषय में। तो ये जो विषय है दोस्तों ये समझिए, इन सारे जो है ना प्रचलित विषयों में बिल्कुल मत पढ़िए। आप जो है भगवान शिव को चढ़ाया हुआ नैवेद्य जो है वो अवश्य ग्रहण करिए। आप गृहस्थ पूजन कर रहे हैं, घर पे पूजन कर रहे हैं, तो उसमें आप क्यों ग्रहण नहीं कर सकते। हाँ, कई सारे विषय जैसे कि एक गुप्त नवरात्रि में जो है नैवेद्य कई समय या संधि पूजा में नैवेद्य जो होता है वो कई समय दान किए जाते हैं, जल विसर्जन, उसमें विषय अलग होता है। उसमें जो होता है ना साधना की एक विषय होता है जिसमें संपूर्णता से त्याग की भावना होती है, वो विषय अलग है। हर विषय को जो है एक तरीके से जोड़ना नहीं चाहिए। हर विषय के विषय वस्तु जो होते हैं वो बहुत अलग होते हैं। हर विषय को अगर आप एक दूसरे के साथ जोड़ेंगे, मतलब एक निषेध को आप दूसरे विषय के साथ जोड़कर उसे भी निषेध बना देंगे, तो ये बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए जो है जो लोग इस प्रकार के डर रहे थे कि भगवान शिव को हम नैवेद्य चढ़ाकर जो है उसे ग्रहण करें या ना करें, तो आप अवश्य उसे ग्रहण करिए, उसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। फल आदि भी घर पे जो आप चढ़ा रहे हैं उसे आप प्रसाद के तौर पर खुद भी ग्रहण करिए, उसके साथ साथ जो है आप दूसरों को भी जो है वो प्रसाद स्वरूप दे सकते हैं। साथ में जो है जो बेलपत्र आदि आपने बाबा को चढ़ाए हैं वो भी प्रसाद स्वरूप निर्माल्य जो होता है वो।
चंदन, उसके साथ साथ जो बाबा के जो चरणामृत यानी कि पाद्यदक जो है वो भी आप सभी को जो है प्रसाद के तौर पर अवश्य बांटिए दोस्तों। इससे जो होगा ना, भगवान शिव के ये इन प्रसाद को पाकर, इन नैवेद्य निर्माल्य को पाकर जो है सभी के जीवन धन्य हो जाएंगे और सभी को शिवत्व की प्राप्त होगी। और शिवत्व का प्राप्त होना बहुत आसान कार्य नहीं होता है दोस्तों। शिवत्व का मतलब होता है सत्वगुण। आपके मन में जो है ना भगवान के प्रति केवल वैराग्य की भावना होगी, वही जो होता है वो शिवत्व गुण होता है। तो दोस्तों आप जो है भगवान शिव के भोग नैवेद्य को लेकर कि बिल्कुल भी कोई कंफ्यूज मत होइए। और इस वीडियो में दिए गए जानकारी मुझे लगता है आप लोगों को ये सारे विषय के ऊपर जो भी सारे ऐसे ऐसे कंफ्यूज वाले धारणा थे उसे आ, मतलब उस विषय को जो है सही तरीके से समझाने में समर्थ हुआ है। तो मुझे कमेंट्स करके आप लोग बताइए इस बारे में अगर आप लोगों का कोई सवाल है और भी या फिर और भी कुछ जानना चाहते हैं तो। और मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।